क्या आप चाहते हैं कि भारत के सभी स्कूलों में, प्राइमरी स्कूलों में वेद पढ़ाया जाए, फिर से वैदिक शिक्षा लागू किया जाए, भगवत गीता पढ़ाई जाए, रामायण पढ़ाया जाए, रामचरितमानस पढ़ाया जाए? यदि हाँ आप चाहते हैं ऐसा हो, दोबारा फिर से गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था, वैदिक शिक्षा व्यवस्था सबके लिए लागू हो, तो उसके लिए संविधान में सबसे पहले भगवान राम, भगवान कृष्ण, भगवान बुद्ध, भगवान महावीर, गुरु गोविंद सिंह के जो चित्र निकाल दिए गए थे उनको वापस लाना पड़ेगा। उन चित्रों को वापस लाने के लिए, जैसे मूल संविधान में 22 चित्र थे लेकिन नेहरू जी ने निकलवा दिया, अब उन 22 चित्रों को फिर से लाने के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। उसके लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए लोकसभा राज्यसभा में। राज्यसभा में एक सम, इस समय एनडीए के 117 सांसद है। राज्यसभा में सिंपल मेजोरिटी के लिए चाहिए 121। अभी हैं कितने? एनडीए के 117 है, बीजेपी के तो मात्र सत्तानवे है, यानी सिंपल मेजोरिटी से चार सांसद कम है, तो टू थर्ड तो बहुत बाद की बातें हो गई। अब दूसरा तरीका क्या है कि लोकसभा और राज्यसभा का ज्वाइंट सेशन बुलाया जाए, उस ज्वाइंट सेशन में टू थर्ड मेजोरिटी प्रूव किया जाए। तो ज्वाइंट सेशन में टू थर्ड मेजोरिटी प्रूव करने के लिए आपको चाहिए 521 सांसद। यानी जब लोकसभा राज्यसभा की संयुक्त बैठक हो, उसमें अगर आप प्रस्ताव पास करते हैं कि भगवान राम के चित्र को फिर से इसमें जोड़ना है, भगवान कृष्ण को फिर से इसमें लाना है, भगवान गौतम बुद्ध को, भगवान महावीर को, गुरु गोविंद सिंह को, छत्रपति शिवाजी महाराज को, इन लोगों का चित्र था इसमें पहले, लेकिन नेहरू जी ने निकलवाया। अब आप चाहते हैं दोबारा चित्र जोड़े जाएं, हनुमान जी के इसमें चित्र था वो फिर से जोड़ा जाए, तो उसके लिए 521 सांसद चाहिए। 521 में से राज्यसभा में आपके पास 117 है, इसका मतलब लोकसभा में आपको 404 सांसद चाहिए। 404 सांसद यानी आपको जैसे उन्नीस सौ चौरासी में राजीव गांधी को 404 सीट मिली थी, वैसे ही 2024 में फिर से बीजेपी को 404 सीट देना पड़ेगा, तब जाके लोकसभा राज्यसभा में ज्वाइंट सेशन में आपको टू थर्ड मेजोरिटी होगी और तब जाके ये सारे चित्र वापस, वापस जुड़ पाएंगे संविधान में। इनका फायदा क्या होगा? जब हनुमान जी का चित्र भारत के संविधान में जुड़ जाएगा तो सुबह स्कूलों की प्रार्थना में हनुमान चालीसा पढ़ाया जाएगा, न कोई हाईकोर्ट इसमें रोक लगा पाएगी, न सुप्रीम कोर्ट रोक लगा पाएगी। जब दोबारा फिर से भगवान कृष्ण की, कृष्ण का चित्र संविधान में आ जाएगा तो भगवत गीता को आप सबके लिए अनिवार्य कर दीजिए, कोई हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बीच में इसमें रोक में, रोक, बीच में आकर नहीं खड़ी हो पाएगी। जब आपने इसमें भगवान नटराज को इसमें जोड़ दिया, भगवान विष्णु को आपने इसमें जोड़ दिया, भगवान राम को इसमें जोड़ दिया, तब आप वाल्मीकि रामायण पढ़ाइए, रामचरितमानस पढ़ाइए, वेद की ऋचाएं पढ़ाइए, न कोई हाई कोर्ट बीच में आके खड़ा होगा, न सुप्रीम कोर्ट खड़ा होगा। इसलिए इसकी अब की बार 400 पार करना पड़ेगा, 404 सीट कम से कम, यानी उन्नीस में जो 404 सीट मिली थी राजीव गांधी को 2024 में भी आपको कम से कम 404 सीट देना पड़ेगा बीजेपी, एनडीए को, तब जाके ये वापस संविधान के चित्र इसमें आ पाएँगे। आप चाहते हैं कि जो संविधान में सेकुलर शब्द जोड़ दिया गया, इंदिरा गांधी ने बहुत गलत तरीके से जोड़ा, इमरजेंसी के दौरान जोड़ा, पूरा देश जेल में था, सारे नेता जेल में थे उस समय, इमरजेंसी के अंधेरे मतलब काले समय में जो सेकुलर शब्द जोड़ा गया, उसको अगर निकालना है तो उसके लिए भी आपको लोकसभा राज्यसभा में टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए। राज्यसभा में टू थर्ड तो हो ही नहीं सकती है, तो ज्वाइंट सेशन बुला के आपको टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, उसके लिए भी आपको 404 सीट चाहिए, तभी ये सेकुलर शब्द जुड़ पाएगा। आप चाहते हैं कि ये जो व्यापार के नाम पे दारू के अड्डे खोले जा रहे हैं, व्यापार के नाम पे आपके जो है हुक्का बार खोले जाते हैं, बिजनेस करने के नाम पे बियर बार खोले जा रहे हैं, डांस बार खोले जा रहे हैं, ये बंद हो। आप चाहते हैं कि नशा अश्लीलता पे रोक लगे, ये ओटीटी प्लेटफॉर्म पे रोक लगे, जो गंदे सीरियल बन रहे हैं, गंदी फिल्में बन रहे हैं, पूरी रील में गंदगी भरी पड़ी है, जो मतलब पूरी सोशल मीडिया की गंदगी खत्म करना है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की गंदगी खत्म करना है, बॉलीवुड की गंदगी खत्म करना है, हुक्का bar, beer bar, dance bar, ठुक्का बार अगर आपको रुकवाना है तो आपको आर्टिकल 19 को बदलवाना पड़ेगा। आर्टिकल 19 में लिखना पड़ेगा subject to public order, health and morality, यानी आप ऐसा कोई व्यापार नहीं कर सकते जिससे हमारे बच्चों का भविष्य बर्बाद हो, भारत की संस्कृति बर्बाद हो। आप ऐसा कोई व्यापार नहीं कर सकते जिससे तन मन खराब हो, अश्लीलता फैले, बच्चे हमारे नशेड़ी हो जाएं, ऐसा आपको बिजनेस बिल्कुल नहीं करने की छूट मिलेगी। वो तभी हो सकता है जब आर्टिकल 19 में बदलाव किया जाए, क्योंकि आर्टिकल 19 अभी सबको कुछ भी करने का अधिकार देता है। आप बियर बार खोलो, डांस बार खोलो, घटिया फिल्में बनाओ, नंगी फिल्में बनाओ, फूहड़ फिल्में बनाओ, सीरियल बनाओ, मारधाड़ करो, अश्लीलता फैलाओ, कुछ भी करो, सबकी छूट मिली हुई है। वो तभी रुकेगा जब आर्टिकल 19 में लिखा जाएगा, एक सेंटेंस लिखा जाएगा, subject to public order, health and morality. उसके लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए लोकसभा में भी, राज्यसभा में भी। ज्वाइंट सेशन में टू थर्ड चाहिए, तो ज्वाइंट सेशन में टू थर्ड करने का मतलब 521 सीट चाहिए टोटल, 521 में से 117 राज्यसभा में आ गए हैं, यानी लोकसभा में 404 सीट चाहिए। इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि झूठे शिकायत बंद हो, झूठे मुकदमे बंद हो, जो मुकदमे इतनी तेजी के साथ बढ़ रहे हैं ये बंद हो, मुकदमे जल्दी जल्दी मुकदमे की सुनवाई हो, जस्टिस विद इन ईयर हो, तो आपको नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाना पड़ेगा। झूठ को गंभीर अपराध घोषित करना पड़ेगा। याद रखिए, झूठ बोलना पाप तो है, लेकिन लेकिन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पे झूठ बोलना गंभीर अपराध नहीं है। अभी झूठ बोलने के लिए अगर 10 से 20 साल की सजा बनाना है, झूठ पकड़ने के लिए नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाना है, झूठ पकड़ने के लिए देश के हर जिले में एक narco test, polygraph test, brain mapping test करने के लिए लैब बनाना है, तो आपको आर्टिकल 20 को बदलना पड़ेगा। आर्टिकल 20 फंडामेंटल राइट है, इसलिए उसको बदलने के लिए लोकसभा ज्वाइंट और राज्यसभा की जब ज्वाइंट सेशन हो उसमें टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए। उसके लिए आपको लोकसभा में 404 सीट चाहिए, क्योंकि राज्यसभा में 117 है, तो टोटल 521 यानी 521 हो जाएगा और हमें ज्वाइंट सेशन में 521 सीट चाहिए। इसी तरीके आप चाहते हैं कि ये गुलामी की शिक्षा व्यवस्था खत्म हो। गुलामी की शिक्षा से मतलब जो मुगल आए यहाँ मदरसा लाए, अंग्रेज आए यहाँ कॉन्वेंट स्कूल लाए, ये गुलामी की शिक्षा व्यवस्था बदल हो, खत्म हो, मदरसा खत्म हो, मिशनरी स्कूल खत्म हो, भारत में वैदिक शिक्षा सबके लिए अनिवार्य हो, दसवीं तक सबको समान शिक्षा मिले, सब अपनी अपनी मातृभाषा में पढ़ें, लेकिन न विदेशी भाषा कोई पढ़ाई जाए, न कोई विदेशी किताब पढ़ाई जाए, न कोई विदेशी लैंग्वेज पढ़ाई जाए, केवल वैदिक शिक्षा, गुरुकुल शिक्षा लागू और सबके लिए हो दसवीं तक। One nation one education board हो, वन नेशन वन सिलेबस हो, मंत्री हो या संतरी किताब एक हो, अमीर हो या गरीब किताब एक हो। वो तभी हो सकता है जब आर्टिकल 21 ए को बदला जाए। आर्टिकल 21 ए में जो राइट टू एजुकेशन है उसको राइट टू इक्वल एजुकेशन बना दिया जाए। वो बदलने के लिए टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए। राज्यसभा में 117 हो गया है तो ज्वाइंट सेशन बुला के 521 चाहिए, तो यानी लोकसभा में आपको 404 सीट चाहिए, यानी जितना राजीव गांधी को मिली थी उन्नीस सौ चौरासी में उतना ही 2024 में आपको मोदी जी को देना पड़ेगा। आप चाहते हैं कि धर्मांतरण रुके तो आपको संविधान के आर्टिकल 25 को बदलवाना पड़ेगा। आर्टिकल 25 में एक शब्द आया प्रोपोगेट, उसी प्रोपोगेट की आड़ में मिशनरियां धर्मांतरण करा रही हैं, जिहादी धर्मांतरण करा रहे हैं, इस्लामिक कन्वर्जन भी हो रहा है, क्रिश्चियन कन्वर्जन भी हो रहा है। वो एक शब्द जो प्रोपोगेट है और उस पर सरकारें कठोर कानून ठीक से नहीं बना पा रही हैं, जो बनाती भी हैं उसमें कोर्ट स्टे कर देता है। ये प्रोपोगेट वर्ड निकालने के लिए आर्टिकल 25 को बदलना पड़ेगा, यानी धर्मांतरण रोकने के लिए आर्टिकल 25 को बदलना पड़ेगा। धर्मांतरण कराने वाले मिशनरी और जिहादियों की 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने, उनकी सिटीजनशिप खत्म करने, उनको 20, 10 से 20 साल की सजा देने के लिए कठोर कानून बनाना है अगर आपको, तो सबसे पहले आर्टिकल 25 से प्रोपोगेट वर्ड हटाना पड़ेगा। अब प्रोपोगेट हटा, प्रोपोगेट वर्ड हटाने के लिए आर्टिकल 25 में दो तिहाई बहुमत चाहिए लोकसभा राज्यसभा में, यानी आपको 404 सीट चाहिए लोकसभा में, तब 117 सीट राज्यसभा की मिला के 521 सीट हो पाएगी। इसी तरीके आप चाहते हैं कि ये तुष्टिकरण खत्म हो, जो रिलीजन के आधार पे minority commission, minority education, minority affair ministry बनी है, ये सब खत्म हो, माइनॉरिटी स्कीम जो सेंट्रल चल रही है, राज्यों की चल रही है, सब खत्म हो, तो आपको आर्टिकल 30 को खत्म करना पड़ेगा। आर्टिकल 30 चूंकि फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल राइट बदलने के लिए टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए होती है। चूंकि राज्यसभा में तो सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं है, तो एक ही तरीका है कि लोकसभा राज्यसभा की ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाए और उसमें 521 सांसद चाहिए, तो राज्यसभा में 117 है तो लोकसभा में आपको 404 चाहिए। संविधान में फंडामेंटल ड्यूटी है। आप फंडामेंटल ड्यूटी में लिखा हुआ है आपको भारत को मानना है, भारत की संस्कृति को मानना है, भारत की परंपरा को मानना है, राष्ट्रीय झंडे को मानना है, वंदे मातरम को मानना है, जनगणमन को मानना है, आपस में भाईचारे से रहना, सब लिखा हुआ है फंडामेंटल ड्यूटी में। लेकिन जो न माने उसके लिए कोई दंड नहीं है, कोई दंड की व्यवस्था नहीं है। तो जिसको मन कर रहा है फंडामेंटल ड्यूटी मानता, जिसको मन करता नहीं मानता। अब फंडामेंटल ड्यूटी जो न माने उसको कठोर दंड मिले, उसके लिए आपको आर्टिकल 51 ए को बदलना पड़ेगा। यानी फिर वही बात हो गई, टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, यानी आपको लोकसभा में 404 सीट चाहिए। इसी तरीके से भ्रष्टाचार जो चल रहा है इसको जड़ से खत्म करने के लिए वन नेशन वन टैक्स लागू करना पड़ेगा, जीएसटी खत्म करना पड़ेगा, इनकम टैक्स खत्म करना पड़ेगा, TDS, VAT, toll tax, road tax, पूरा सारा टैक्स खत्म करके वन नेशन वन टैक्स लागू करना पड़ेगा। अब वन नेशन वन टैक्स लागू करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर तो हमारे पास है, बैंक खाते खुल चुके हैं, सवा दो सौ करोड़ बैंक खाते खुल चुके हैं, इक्यावन करोड़ जनधन खाते खुल चुके खुल चुके हैं, एक सौ तीस करोड़ आधार बन चुके हैं, सब लोग ATM, Paytm, Bhim, UPI, debit card, credit card use करना सब सीख गए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है। लेकिन वन नेशन वन टैक्स लागू करने के लिए आपको संविधान के पार्ट 12 को बदलना पड़ेगा, उसके लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, यानी 404 सीट चाहिए। इसी तरीके से जो गुलामी की प्रशासनिक व्यवस्था चल रही है, आईएएस सिस्टम, आईपीएस सिस्टम, ये हवलदार, थानेदार, पेशकार, चौकीदार, लेखपाल, पटवारी, ये जो गुलामी वाली व्यवस्था चल रही है, इसको बदलने के लिए भी आपको आर्टिकल 312 को बदलना पड़ेगा। गुलामी की न्यायिक व्यवस्था को बदलने के लिए, उसका भारतीकरण करने के लिए आर्टिकल 312 बदलना पड़ेगा। गुलामी की पुलिस व्यवस्था, गुलामी की प्रशासनिक व्यवस्था बदलने के लिए भी आर्टिकल 312 को बदलना पड़ेगा। उसके लिए भी आपको टू थर्ड चाहिए, यानी लोकसभा में 404 सीट चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है, आप देख रहे हैं संदेश खाली में क्या हो रहा है, आप देख रहे हैं बंगाल में क्या क्या हो रहा है, उसका मूल कारण ये है कि पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर ये स्टेट सब्जेक्ट है। अब स्टेट सब्जेक्ट से इसको सेंट्रल सब्जेक्ट बनाने के लिए, यानी राज्यों के साथ साथ इसको केंद्र के अधीन लाने के लिए आपको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा, शेड्यूल सेवन को बदलना पड़ेगा। शेड्यूल सेवन को बदलने के लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए। जब टू थर्ड मेजोरिटी होगी तब one nation one police code होगा, पुलिस चार्टर लागू होगा, एक घंटे में एफआईआर करने, एक महीने के अंदर जांच पूरी करने के लिए कानून बन पाएगा। जब आर्टिकल 20 बदलेगा तब नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बन पाएगा। जुडिशियल चार्टर लागू करने के लिए आपको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। कहने का मतलब समान शिक्षा लागू करना है, समान चिकित्सा लागू करना है, समान नागरिक संहिता लागू करना है, घुसपैठ के खिलाफ कठोर कानून बनाना है, धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून बनाना है, जनसंख्या विस्फोट को रोकना है, जो भारत की डेमोग्राफी बदल रही है इसको रोकना है, भारत में जस्टिस विद इन ईयर लागू करना है, एक घंटे में एफआईआर हो, एक महीने के अंदर जांच पूरी हो, एक साल के अंदर फैसला हो, इन सभी कार्यों के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। और वैदिक शिक्षा लागू करना है, सभी बच्चे वेद पढ़ें, वाल्मीकि रामायण पढ़ें, रामचरितमानस पढ़ें, भगवत गीता पढ़ें, ये व्यवस्था लागू करना है तो संविधान में कई संशोधन करना पड़ेगा। उन संशोधनों के लिए आपको टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, क्योंकि राज्यसभा में टू थर्ड तो है ही नहीं है, राज्यसभा में तो सिंपल मेजोरिटी नहीं है। राज्यसभा में सिंपल मेजोरिटी एक सौ इक्कीस सांसद चाहिए, है कितने? बीजेपी के सत्तानवे और टोटल 117, यानी राज्यसभा में तो अभी सिंपल मेजोरिटी से भी चार सांसद कम है।
अब उसको बैलेंस करने के लिए लोकसभा में 404 हो जाए तो जिससे लोकसभा और राज्यसभा का ज्वाइंट सेशन बुलाया जाए तो वहां 521 सांसद पूरे हो पाए। तो 404 तो मिनिमम चाहिए। अब सवाल ये 404 होगा कैसे? आप सब लोग पांच पांच हजार फेसबुक फ्रेंड बना लीजिए, चार से पांच, मिनिमम चार हजार फेसबुक फ्रेंड बनाइए सब, और उन वहां पे इसको लिखना शुरू करिए। 404 क्यों चाहिए लोकसभा में, इस बात को लिखना शुरू करिए लॉजिक के साथ। इस वीडियो को आप अपने अपने फेसबुक पे डालिए। जिस दिन भारत के सभी राष्ट्रवादी लोग, जो भारत के शुभचिंतक हैं, जो भारत में चाहते हैं भारत की संस्कृति मजबूत हो, सब लोग चार हजार, चार हजार, पांच हजार फेसबुक फ्रेंड बना लेंगे और समस्या मूल कारण स्थायी समाधान लिखना शुरू कर देंगे। मैं गारंटी के साथ कहता हूं 400 पार हो जाएगा, 400 पार हो जाएगा, संविधान में बदलाव हो जाएगा, संविधान में बदलाव हो जाएगा तो हमारे बच्चे सुरक्षित हो जाएंगे। नहीं तो याद रखिएगा, दुर्योधन का ननिहाल गंधार अफगानिस्तान बन चुका है, राजा भरत का ननिहाल कैकेय पाकिस्तान बन चुका है, बांग्लादेश में क्या हो रहा है आपको पता है, कश्मीर में क्या हुआ आपको पता है, बंगाल में क्या हो रहा है आपको पता है, भारत के 9 राज्यों से खत्म हो चुके हैं, भारत के 200 जिलों से खत्म हो चुके हैं, भारत के 900 तहसीलों से खत्म हो चुके हैं, बॉर्डर की जो 300 तहसीलें हैं वहां की डेमोग्राफी बदल चुकी है। हमारे आने वाले बच्चों का भविष्य एकदम बहुत ही अंधकार में है, नशा फैल रहा है, अश्लीलता फैल रही है। इन सब पे कंट्रोल करने के लिए आपको 404 सीट देना ही पड़ेगा। नहीं देते हैं तो जातियों में बटे रहिए, भाषा के आधार पर बटे रहिए, क्षेत्र के आधार पर बट रहे बटे रहिए। जैसे पूरी दुनिया से गायब हो गए, भारत के नौ राज्यों से गायब हो गए, ऐसे अपने राज्य से भी गायब हो जाएंगे, फिर को आपको कोई नहीं बचा पाएगा।